e-PG Pathshala Hindi में आपका स्वागत है। मैं प्रोफेसर ओम प्रकाश सिंह, भारतीय भाषा केंद्र, जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय में कार्यरत हूँ। आज हम आधुनिक कविता के दूसरे प्रश्न पत्र के अंतर्गत व्यवस्था से विद्रोह और आज की हिंदी कविता पर चर्चा करेंगे। इस पाठ को पढ़कर और इस चर्चा के बाद आप 60 के दशक से हिंदी कविता के बदलते स्वर को समझ सकेंगे। कविता और अकविता के बारे में जान सकेंगे। व्यवस्था विरोध से जुड़े कवियों और उनकी कविताओं को समझ सकेंगे। विद्रोही कवियों के तर्क को समझ सकेंगे। 1960 हिंदी कविता में एक व्यापक परिवर्तन का दौर है। बीसवीं शताब्दी के छठे दशक के शुरू से ही हिंदी कविता की चिंता के घेरे में सत्ता और व्यवस्था की गतिविधियाँ केंद्रीय स्थान ग्रहण करने लगी थी। कवि यह महसूस करने लगा था कि आज के मनुष्य की नीयत के लिए व्यवस्था दोषी है और व्यवस्था दोषी है तो ऐसी व्यवस्था को मिटाना, उससे संबंध न रखना, उसका विरोध करना, ये कविता का मुख्य विषय होना चाहिए। विरोध के स्वर में जो कविता लिखी गई उसी कविता को हम अकविता के नाम से जानते हैं। यह एक आंदोलन भी था कविता का और उस जमाने की काव्य रुचियों के निर्माण करने में इस आंदोलन का बड़ा योगदान है।
देश आज़ाद हुआ और आज़ादी के बाद जिन लोगों ने देश की सत्ता संभाली, उनकी जो कथनी रही, जो करनी रही, दोनों कथनी और करनी में एक आदर्श का पुट होता था। हम कह सकते हैं कि आदर्शवादी आह्वान रहता था। लेकिन इनका यह जो आदर्शवादी आह्वान था, भोगवादी आदर्श बन गया था और एक नई तरह की स्थिति को जन्म देने लगा था। इस स्थिति को, शासक वर्ग के भोगवाद को कविता आंदोलन से जुड़े कवियों ने अच्छी तरह से पकड़ा और अपनी रचनाओं में इनका ज़बरदस्त विरोध किया। विरोध का यह स्वर जिन कवियों के यहाँ खास तौर से उभरा, उन कवियों में धूमिल, लीलाधर जगूड़ी, वेणुगोपाल, कुमारेंद्र पारसनाथ सिंह, पंकज बिष्ट, ये महत्वपूर्ण है। इनके साथ ही साथ कुछ और कवि ऐसे हैं जो कविता के दौर से तो लिखने लगे थे, लेकिन उनकी काव्यधारा एक विशेष प्रकार की थी, अलग की थी। उनके यहाँ भी इसका ज़बरदस्त विरोध मिलता है। एक और चीज़ का हमें स्मरण रखना चाहिए कि कवियों ने विरोध तो किया, लेकिन इस विरोध में कुछ ऐसा तत्व भी मिला है जिससे हमें पराजय और निराशा की भावना की अनुभूति होती है। ज़ाहिर है कि जहाँ निराशा और पराजय की भावना है, निराशा और पराजय की भावना से न तो कविता महत्वपूर्ण हो पाई है और न ही विरोध महत्वपूर्ण हुआ है।
अब मुझे याद आ रहा है सौमित्र सौमित्र मोहन सेन की एक कविता है, जातक धर्म। जातक धर्म कविता में उन्होंने एक तर्क दिया। कविता की लाइन है कि यहाँ पेशाब करना मना है, पढ़कर भी लोग वहीं पेशाब क्यों करते हैं? आप इसे असभ्यता कहेंगे, पर यह आक्रोश का कहीं अच्छा तरीका है सिगरेट कुचलने से। निश्चय ही यह तरीका, विरोध का यह तरीका पराजय की भावना से ग्रस्त है और मनुष्य के, मनुष्य की हर बेहुदा हरकत के पीछे विद्रोह की भावना का अर्थ खोजने का निरर्थक प्रयास भी है। ऐसी कविताओं में जीवन मूल्यों, आदर्शों और नैतिकता के प्रति अगंभीर रहने वाले लोगों का तो मखौल उड़ाने का भाव बना है, पर जिस तरह से मखौल उड़ाया गया है या जिस तरह से बात कही गई है, उस बात में, उस तरीके में विद्रोह का वह स्वर नहीं उभरता, उस तरह का रूप नहीं उभरता जो अपेक्षित था। जातक धर्म कविता हमें यह संकेत करती है कि हमारी नीयत उन लोगों के हाथों में है जिन्हें हम जानते नहीं, या हम कुछ ऐसा कर रहे हैं जिसका अर्थ नहीं समझ रहे हैं। हमारे जो प्रतिनिधि हैं, शासन से जुड़े हुए जो लोग हैं, वे क्या कर रहे हैं और क्या कह रहे हैं, उनकी कथनी और करनी में कोई तालमेल नहीं है, इसलिए उनका विरोध होना चाहिए। और यह विरोध का भाव कविता में जगह जगह हमें दिखाई देता है। एक और कविता का हम उदाहरण लेते हैं। जगदीश चतुर्वेदी की एक कविता है जनतंत्र।
शहर सोता है चुपचाप, कुछ नहीं होता है। सुबह अखबार की सुर्खियों से पता चलता है, रात एक बड़ी मीटिंग हुई थी और अब सरकार बदल गई है। ऐसी कविताओं के बाद हमें उन कविताओं की तरफ़ भी ध्यान देना चाहिए जिन कविताओं में विरोध का स्वर थोड़ा अधिक तीखा है। और कविता के कवियों से जिन कवियों में थोड़ा अंतर किया जा सकता है, उनमें धूमिल का नाम सबसे महत्वपूर्ण है। धूमिल संसद का भी मज़ाक उड़ाते हैं, जनतंत्र का भी मज़ाक उड़ाते हैं, लेकिन एक बड़ा फ़र्क है कि धूमिल को जनता की राजनीतिक पहलकदमी पर पूरा विश्वास है। और यही कारण है कि धूमिल प्रगतिशील आंदोलन के अंग बने और अकवितावादी कुछ कवि महत्वपूर्ण स्थान नहीं पा सके। अकवितावादी कवि परंपरागत विचार प्रणाली का विरोध तो करता है, लेकिन संगत और वैज्ञानिक विचार प्रणाली के निर्माण का प्रयास नहीं करता। यहाँ तक कि वह उसे निरर्थक भी मानता है। इन कवियों ने अपने लिए या अपनी तरह का, अपनी तरह से दुनिया का विश्लेषण कर लिया था और उनके विश्लेषण में समाज में इनके जैसे लोगों की प्रतिभा का उपयोग नहीं होता और इनकी छिपी हुई प्रतिभा समाज से विद्रोह के रूप में फूटती रहती है, इसका भाव छिपा हुआ था। इस दुनिया में तमाम ऐसे लोग रहते हैं जो खाते हैं, पीते हैं, संभोग करते हैं और दूसरा काम करते हैं, जीते हैं और अनाम रहकर मर जाते हैं। एक तरह से देखिए तो ऐसे व्यक्तियों ने व्यवस्था से समझौता कर लिया है।
एक तरह की इनकी चाल है, दासवृत्ति है। कुछ मुट्ठी भर ही लोग ऐसे हैं जो अत्याचारियों का, खोखले व्यवहार करने वालों का, हिंसक और चालाक लोगों का ज़बरदस्त विरोध करते हैं। समाज पर जिन लोगों ने अत्याचार किया या जो लोग समाज की विसंगतियों के लिए जिम्मेदार हैं, और कवितावादियों ने यह माना कि उसमें शासन से जुड़े लोग, सत्ता से जुड़े लोग, नेता लोग सबसे अधिक जिम्मेदार हैं। और कविता का कवि इनसे चिढ़ता है, घृणा करता है, लेकिन इनका बाल बांका नहीं कर पाता। ऐसी स्थिति में एक बौखलाहट, खीज, अपमान, क्रोध और झुझलाहट का भाव उसके अंदर पैदा होता है। वह निराश होता है, बददुआएँ देता है। ऐसी अनेक अभिव्यक्तियाँ और कविता में बिखरी हुई हैं। जगदीश्वर चतुर्वेदी की एक कविता है, एक लंगड़े आदमी की बखान। वे कह रहे हैं कि चूहों की जनसंख्या बढ़ रही है शहरों में, बक्सों में, दफ्तरों में, नालियों में, अखबार के कार्यालयों में और नेताओं में। कविता की इन तीन पंक्तियों से ही कवितावादियों ने देश की जनता को, देश के लोगों को किस तरह से समझा था, एक नमूना हमें मिल जाता है। और कवितावादियों की कविता आत्मविश्वास और धड़ल्ले से राय देती है। यह भी देखना चाहिए कि इन कवियों के या इन कविताओं के मूल में वह स्थिति है ऐसी चीज़ें हैं जिनके बारे में ये, जिन, जिसके बारे में ये राय दे रहे हैं। और जिन चीज़ों के बारे में राय दे रहे हैं, उनके बारे में कवियों की जरा भी संबंध भावना नहीं है। अच्छाई हो या बुराई हो, कविता सबको एक दार्शनिक मुद्रा में ढक लेती है। ऐसा लगता है कि एक सर्वज्ञानी की मुद्रा में व्यक्ति अज्ञानी बना हुआ बैठा है। ये दोष या इस तरह की स्थिति कवितावादी अनेक कवियों में पाई जाती है। कविता की जो, कविता आंदोलन की जो ऐसी स्थिति बनी हुई थी, इस स्थिति को प्रगतिशील कवियों ने तोड़ा और व्यवस्था के विरोध को एक नई दिशा दी। सन उन्नीस में मुक्तिबोध की मृत्यु हो चुकी थी। उनकी रचनाएँ उनकी मृत्यु के बाद प्रकाशित हुई। उनकी मृत्यु के बाद सातवें दशक के अंतिम हिस्से में जिन कवियों ने कविता में महत्वपूर्ण योगदान दिया, कविता की धारा बदली, उनमें धूमिल एक महत्वपूर्ण नाम है, सुदामा पांडे धूमिल। उनकी कविताओं में जीवन का यथार्थ नए ढंग से प्रस्तुत हुआ है। जिस मोहभंग की बात शुरुआती दौर के कवियों ने की थी, उस मोहभंग से धूमिल का मोहभंग कैसे अलग है, इसे देखना चाहिए। धूमिल कहते हैं कि हाँ यह सही है कि जो हाँ यह सही है कि कुर्सियाँ वही हैं, सिर्फ़ टोपियाँ बदल गई हैं और सच्चे मतभेद के अभाव में लोग उछल उछल कर अपनी जगहें बदल रहे हैं। ऐसा हो क्यों रहा है? धूमिल के काव्यनायक को यह लगता है कि चारों तरफ़ जो कुछ हो रहा है वह गलत है, सड़ा हुआ है।
समाज में ऐसा कोई व्यक्ति ऐसा नहीं दिखाई पड़ रहा है जो इस सड़ात को दूर कर सके। और ऐसी निराजनक, निराशाजनक स्थिति में एक संवेदनशील व्यक्ति क्या कर सकता है? धूमिल इसकी चिंता करते हैं और इसीलिए वे कहते हैं कि कविता घेराव में किसी बौखलाए हुए आदमी का संक्षिप्त एकालाप है। उन्हें लगता है कि हमारे आसपास जो कुछ हो रहा है, जैसा हो रहा है, उसको बनाने या बनने देने में ऐसे लोगों की कोई भूमिका नहीं है। एक ऐसी स्थिति बनती है कि कवि यहाँ खुद को सारी परिस्थितियों से ऊपर उठा लेता है ताकि वह इन स्थितियों पर हंस सके, व्यंग कर सके, कुछ ऐसा कह सके जिससे व्यक्ति तिलमिला उठे। हमें ध्यान देना चाहिए कि धूमिल की कविता में व्यवस्था एक पात्र के रूप में उपस्थित है। वह मोचीराम का जूता है जिसकी नाप के बाहर कोई व्यक्ति नहीं है। कहीं मकान है जिस पर स्वागत लिखा है, जिसका फाटक किसी आदमखोर के जबड़े की तरह खुलता है और जिसके भीतर देखते ही देखते एक समूचा मुस्कुराता हुआ आदमी नमक के ढेले सा गल जाता है। कविता का विषय या कविता का शीर्षक व्यवस्था न भी हो तो भी पृष्ठभूमि में व्यवस्था बराबर बनी रहती है। इनकी कई कविताएं, वो चाहे राजकमल चौधरी के लिए हो या प्रौढ़ शिक्षा, मोतीराम हो या पटकथा, ये सारी कविताएं व्यवस्था का ही प्रतीक है। धूमिल के यहाँ व्यवस्था कोई अमूर्त और वायवीय वस्तु नहीं है, उसके ठोस सामाजिक संदर्भ हैं। चौराहे पर कवायद करते हुए ट्रैफिक पुलिस के चेहरे पर मुझे हमेशा जनतंत्र का नक्शा नजर आया है। राजनीति के इस अवसरवादी चरित्र के बारे में यह व्यंग मानीखेज है।
दोनों काम नहीं हो सकता कि कांख भी ढकी रहे और विरोध में उठे हुए हाथ की मुट्ठी भी कसी रहे। इस व्यवस्था में मानव के निरंतर अमानवीय होने जाने की प्रक्रिया को धूमिल ने बड़े साफ़ शब्दों में अंकित किया है। चाहे हम मोचीराम कविता को देखें, उन पेशेवर हाथों और फटे हुए जूतों के बीच एक अदद आदमी है। इस आदमी को चेतना का संबल प्राप्त है। इसी संबल के स्तर पर धूमिल कहते हैं, शब्दों की अदालत में मुजरिम के कटघरे में खड़े बेकसूर आदमी का हलफनामा है। यही वह एक आदमी है, एक अदद आदमी है, जिसके सामने से कथा के पट खुल रहे हैं। सारे जनतंत्र का मेला गुजर रहा है और यह मनुष्य अपने परिवेश के बारे में एकदम सजग है। अपने परिवेश के प्रति वह जरा भी भावुक नहीं है। वह शिकार है, लेकिन उसका शिकार कौन कर रहा है इसको अच्छी तरह से समझ रहा है। कवितावादी कवियों के बीच जो दूसरा महत्वपूर्ण नाम हमारे सामने दिखाई देता है, लीलाधर जगूड़ी का है। लीलाधर जगूड़ी की कविताओं में धूमिल की परंपरा का ही विकास हुआ है। धूमिल की कविताओं में जो गवई बड़बोलापन है, वही गवई बड़बोलापन जगूड़ी को मुंहफट बना देता है। जगूड़ी साहित्य और कविता के सामाजिक परिवर्तन को लक्ष्य करते हैं। वे कलावादी साहित्य के विरोधी हैं। चूँकि प्रगतिशील कविता पक्षधर कविता होती है, जगूड़ी ने भी समाज को दो भागों में बांटकर देखा है, सुविधा प्राप्त लोग और वंचित लोग। जगूड़ी अपने अन्य समकालीन कवियों की तरह उपभोक्ता वर्ग जिसकी आवश्यकताएँ बिना किसी परेशानी के पूरी हो जा रही हैं, उसी वर्ग को अपने व्यंग का पात्र बनाया है। उन्हीं के ऊपर उन्होंने व्यंग कसा है। एक तरह से कहिए तो यह शत्रु पक्ष है और दूसरे पक्ष में वे लोग आते हैं जो नंगे हैं, भूखे हैं, जिनके पास सुख सुविधाएँ नहीं हैं, समुचित शिक्षा के लिए धन नहीं है। अर्थात वे सब उन सभी सुविधाओं से वंचित हैं जिन्हें दूसरे पक्ष के लोग भोग रहे हैं। कब के अनुसार समाज में धन का बंटवारा इस तरह से होता है कि बहुसंख्यक जनता वंचित रह जाती है। जगूड़ी उन्हीं वंचितों के साथ खड़े हैं। एक कविता उनकी देखिए, एक मार खाया हुआ आदमी चिचियाता है, देखिए मुझे कितनी चोटें आई हैं, मेरा दर्द दर्ज करो, इस मटीले कागज पर मेरा दर्द दर्ज करो। एक आम आदमी दीवान से, पुलिस से अपना दर्द दर्ज करने की बात करता है और दीवान उससे पूछता है कि जो तुम्हारा मैं दर्द दर्ज करूं वो चांदी की कलम से दर्ज करूं या सोने की कलम से। और वो आदमी है कि किसी भी तरह हो वो अपना दर्ज दर्द करवाना चाहता है। पुलिस का दीवान उससे कहता है, कल आना, साथ में गवाह लाना और किसी डॉक्टर से यह भी लिखवा लाना कि तुमने मार खाई ही खाई है। इसी तरह उनकी एक और कविता तथाकथित महान लोग को देखिए, इस कविता में भी उनका महान लोगों से मतलब सुविधा प्राप्त वर्ग के लोगों से ही है और उनकी दिनचर्या मध्यवर्गीय व्यक्ति से बहुत मिलती है।
कुछ महान लोग रात के कपड़े बदलते हैं और फिर से महान होने के लिए सुबह का इंतज़ार करते हैं। इसी तरह से उनकी एक और कविता कि उनकी सुबह टूटे हुए बटनों के मुआवजे से शुरू होती है, उनकी सुबह ढकने और छिपाने से शुरू होती है। इस वंचित वंचित वर्ग का आक्रोश लीलाधर जगूड़ी की कविताओं में लगातार सुनाई पड़ता है। नागार्जुन एक ऐसे कवि हैं जो लगातार व्यवस्था का विरोध करते रहे और बड़े खुले शब्दों में करते रहे। उनकी कविता है, कच्ची हजम करोगे, पक्की हजम करोगे, चूल्हा हजम करोगे, चक्की हजम करोगे, बोफोर्स की दलाली गुपचुप हजम करोगे, नितराज घाट जाकर बापू भजन करोगे। किस तरह से कवि व्यवस्था की परत दर परत उकेर दे रहा है, व्यवस्था के चरित्र को खोल दे रहा है। इस संदर्भ में हमें वेणुगोपाल की कविताओं को भी देखना चाहिए। वेणुगोपाल की कविताओं में चट्टानों का जलगोद, हवाएँ चुप नहीं रहती, इनमें अगर आप देखेंगे, इन संग्रह की कविताओं में देखेंगे तो एक आंतरिक कसमकस दिखाई पड़ती है। इस व्यवस्था को मात्र कविता के माध्यम से बदला नहीं जा सकता, उसके लिए दूसरे औज़ार और दूसरी संगठित तैयारी करनी होगी। कविता की राजनीतिक सार्थकता क्या है? वेणुगोपाल की यह चिंता उनकी कविता की बनावट में बसी हुई है। और मैं मार सैकड़ों सड़कों को रौंदता हुआ घर को ही ढोया करता हूँ। दरअसल उससे दूर भागने की कोशिश में दुनिया जहान की सैर करता हुआ उसे शाम जंगल में होती है तो भी माँ की डांट सुन लेता हूँ, रात होती है तो पत्नी का बुलावा हस्बे मामूल।
कुमारेंद्र पारसनाथ सिंह एक और कवि हैं जिनकी कविताओं में हम व्यवस्था का ज़बरदस्त विद्रोह देखते हैं, विरोध देखते हैं। उनका पहला कविता संग्रह है इतिहास का संवाद, उन्नीस में प्रकाशित हुआ था। और उस संग्रह में उनकी तीन वर्षों से लिखी गई कविताएँ, वो आप काट लेना, उस संग्रह में उनकी बीस वर्षों से लिखी गई कविताएँ शामिल शामिल हैं। इन कविताओं में मानव विरोधी समाज व्यवस्था का तीव्र विरोध मिलता है। एक इनकी कविताएँ धीरे धीरे ललकार बन जाती हैं और पाठक को सक्रिय होने का या सक्रिय रहने का मांग करती हैं। कुमारेंद्र कविता के पाठकों को क्रांति का सिपाही बनाना चाहते हैं। इस कार्य में भाषण और राजनीतिक संगठन ज़्यादा उपयोगी साबित होते हैं। फिर एक कमज़ोर से माध्यम कविता को हम कहाँ रखें? पारसनाथ सिंह की कविताओं में इस दर्द से बार बार रूबरू हुआ जा सकता है। व्यवस्था विरोध की दृष्टि से पंकज सिंह की कविताएँ भी महत्वपूर्ण हैं। आहटें आसपास उन्नीस सौ इक्यासी में प्रकाशित हुआ और व्यवस्था विरोध स्वर मुखर रूप से अभिव्यक्त हुआ। पंकज सिंह एक ऐसे कवि हैं जिनकी कविता की शुरुआत और कविता के दौर की समाप्ति के समय हुई थी। राजधानी में अपनी एक वर्षगांठ पर कविता, ये कविता का शीर्षक है और इस कविता में उन्होंने लिखा कि खत्म हुआ एक और साल, एक और मैली गांठ लगी इस तिलस्मी नगर में, जहाँ से फाइलों में बंद आदर्शों के कुल्हाड़े चलते हैं और किसी जंगम भूमैया और किसी किस्ता गौड़ की गर्दन पर खच की डरावनी आवाज़ के साथ गिरते हैं।
इनकी कविता में अगर आप देखें तो इनमें व्यक्त राजसत्ता आतताई तो है, लेकिन उसका स्वरूप अदृश्य और रहस्यमय है। कविता की सीमा में सत्ता की कार्यप्रणाली नहीं, बल्कि उसका आतंक है। रचना विधान की दृष्टि से देखने पर यह मालूम हो जाता है कि इन कविताओं में कवि सिर्फ़ बोलता है, शेष परिवेश दृश्य रूप में आता है। कवि इस दृश्य को देखता है, महसूस करता है, उसे समझाना चाहता है, वह उसे डरता नहीं। अपनी डायरी में उसे नोट करता है, चिंतन मनन करता है, आत्मीय बातचीत करता है। इस तरह से अगर हम देखें तो साठ के दशक के साथ हमारे सपनों के टूटने का जो दौर शुरू हुआ था और जो एक क्रूर यथार्थ उपस्थित हुआ था, व्यवस्था की जो अमानवीयता उभरी हुई थी, उसने अकविता आंदोलन को जन्म दिया। मुक्तिबोध की कविता में यह स्वर पहले ही दिखाई दे रहा था, किंतु कविता में विरोध का यह स्वर साठ के बाद अधिक मुखर रूप में दिखाई पड़ा।